Hello disciples, welcome to my YouTube channel. आज की क्लास में हम बात करेंगे Decimals के क्वेश्चंस के बारे में। और Decimal के क्वेश्चन में आज हम कंपैरिजन की बात करेंगे कि अगर हमारे पास मान लीजिए दो Decimal नंबर्स दे दिए जाएं और उनमें पूछा जाए कि बताइए कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है, तो हम ये किस तरह से बताएंगे। तो इस वीडियो में हम यही जानेंगे। और मैंने यहाँ पर पांच क्वेश्चंस लिए हैं, उनकी हेल्प से हम समझेंगे कि कंपेयर कैसे करते हैं। वैसे तो मैंने Decimal नंबर्स के कंपैरिजन पर एक डिटेल वीडियो बनाई है जिसमें मैंने आपको पूरा कॉन्सेप्ट समझाया है कि किस तरह से पहचानते हैं कि दो Decimal नंबर में कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो अगर आप वो देखना चाहते हैं तो मैं उसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। फिलहाल मैं इस वीडियो में भी बता दूंगा, लेकिन थोड़ा सा जल्दी जल्दी बता दूंगा जिससे कि आपका जो क्वेश्चन है वो सॉल्व हो जाए, क्योंकि ये वीडियो क्वेश्चन वाली वीडियो है तो इसमें हम क्वेश्चन पे ज़्यादा ध्यान देंगे। कॉन्सेप्चुअल वीडियो मैंने पहले ही बना दी है, तो आप वहाँ पर आई बटन पर क्लिक करके भी उसको देख सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर देखिए पांच क्वेश्चन हैं और इनमें पूछा गया है। देखिए पहले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो यहाँ पर कह रहा है वन और ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन। अब हमने आपको उस वीडियो में बताया था कि किसी भी दो Decimal नंबर्स में अगर हमें कंपेयर करना है तो हम सबसे पहले उनमें कुछ चीज़ें उनमें कुछ चीज़ें ध्यान रखनी होती हैं, और वो कौन-कौन सी होती हैं। एक बात तो सबसे पहले हम मैंने आपको बताया था कि किसी भी Decimal नंबर में तीन चीज़ें होती हैं। एक होता है होल पार्ट, एक होता है Decimal पार्ट और तीसरा होता है Decimal पॉइंट। ठीक, ये जो पॉइंट लगा होता है इसका नाम, इसको मतलब इसका नाम होता है Decimal पॉइंट। अब जब भी हम कंपेयर करते हैं तो हम सबसे पहले कंपेयर करना स्टार्ट करते हैं होल पार्ट से। दो Decimal नंबर्स में अगर किसी भी नंबर में होल पार्ट एक नंबर का बड़ा है और दूसरे का छोटा है, that means हम बता देते हैं जिस भी होल जिस भी नंबर का होल पार्ट बड़ा होता है वो नंबर बड़ा हो जाता है। ठीक, फिर हम कंपेयर नहीं करते हैं कि किसी भी नंबर का Decimal पार्ट छोटा है या बड़ा है, क्योंकि हमें वहीं से पता चल जाता है कि कौन सा बड़ा है और कौन सा छोटा है। बट जब दो Decimal नंबर में आपका होल पार्ट सेम होता है तब हम जाते हैं Decimal पार्ट की तरफ। तो चलिए पहला क्वेश्चन हम करते हैं यहाँ पर और आपको समझाते हैं कि इसको कैसे करेंगे। देखिए दिया है वन और ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन। अच्छा, इसको देखिए कंपैरिजन करने के लिए आप चाहो तो डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो या तो सिंबल्स का यूज़ कर सकते हो। Greater than less than symbols जो होते हैं ये वाले, ठीक है, इनका भी यूज़ किया जा सकता है। तो हम फिलहाल इन्हीं का यूज़ करेंगे और आपको बताएंगे कि इन दो नंबर्स में वन और ज़ीरो पॉइंट नाइन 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 में कौन सा बड़ा है। तो देखिए यहाँ पर हम लिख लेते हैं ज़ीरो पॉइंट नाइन नाइन नाइन। अब देखिए मैंने आपको बताया ना, किसी भी दो Decimal नंबर्स में जब कंपैरिजन करना होता है तो हम उसके होल पार्ट को कंपेयर करते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर तो होल नंबर ही दिख रहा है, यहाँ पर तो आपको Decimal नहीं दिख रहा है। बट अगर हम आपको बताएं तो हमने बताया था किसी भी होल नंबर के एंड में, राइट साइड में जहाँ पर वो नंबर एंड होता है वहाँ पर पॉइंट होता है, ठीक। तो इसके आगे हम क्या कर सकते हैं, ज़ीरो लगा सकते हैं। हमने ये भी बताया था कि आपको ज़ीरो पॉइंट के बाद अगर कोई डिजिट है तो डिजिट के बाद पॉइंट ज़ीरो लगा सकते हैं, और अगर डिजिट नहीं है तो उसके बाद ज़ीरो लगा सकते हैं, क्योंकि इन ज़ीरो का कोई मतलब नहीं होता, ये वन ही एज अ वन ही ट्रीट किया जाएगा। तो यहाँ देखिए वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो हो गया, एक और ज़ीरो बढ़ा सकते हैं क्योंकि यहाँ पर पॉइंट के बाद तीन तीन डिजिट हैं। अब देखिए, अब यहाँ पर ये एक Decimal नंबर दिखने लगा, ये भी एक Decimal नंबर दिखने लगा, मतलब ये तो पहले से ही है। अब देखिए, अब हम सबसे पहले हमने बताया क्या कंपेयर करेंगे, होल पार्ट। तो यहाँ देखिए इसका होल पार्ट वन है और इसका होल पार्ट ज़ीरो है, तो ऑब्वियस सी बात है होल पार्ट जिसका बड़ा होगा वो नंबर बड़ा होगा। तो ये वन ज़ीरो से बड़ा होता है, that means ये वाला नंबर क्या हो जाएगा, बड़ा हो जाएगा। I hope आपको ये समझ में आया होगा। चलिए बी पार्ट की बात करें तो वन पॉइंट ज़ीरो एट दिया हुआ है और one point zero eight three दिया हुआ है। तो देखिए ये दोनों unlike decimals हैं, मैंने आपको लाइक और unlike Decimal भी पढ़ाया है। तो लाइक Decimal बेसिकली क्या होते थे, जिनमें जो Decimal के बाद नंबर्स होते हैं वो सेम होते हैं, मतलब डिजिट्स जो हैं वो सेम होती हैं। यहाँ पर देखिए दो हैं, यहाँ पर तीन हैं। और अनलाइक जिसमें डिफरेंस होता है, मतलब यहाँ पर देखिए क्या है, अलग अलग हैं, तो ये अनलाइक आपस में कहलाएंगे, ठीक। अगर यहाँ पर एक और डिजिट होता तो ये लाइक हो जाते हैं। और मैंने आपको बताया था कि अनलाइक को लाइक में कन्वर्ट भी कैसे करते हैं। तो बेसिकली क्या करते हैं, यहाँ पर अगर हम ज़ीरो बढ़ा दें तो हमने बताया था किसी भी पॉइंट के बाद डिजिट जो होते हैं उसके बाद ज़ीरो बढ़ाने पर कोई वैल्यू, उस वैल्यू में या उस नंबर में कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो हम यहाँ ज़ीरो बढ़ा सकते हैं बेसिकली। तो अगर हम ज़ीरो यहाँ पर बढ़ा दें लेट्स से, तो यहाँ पर भी तीन डिजिट हो जाएंगे, यहाँ पर भी तीन डिजिट हो जाएंगे, तो ये क्या हो जाएंगे, सेम हो जाएंगे, मतलब लाइक decimals हो जाएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर नहीं बढ़ा रहे हैं, आपको बढ़ाना भी नहीं है यहाँ क्वेश्चन में, बट आप एज्यूम कर लो कि यहाँ पर एक अगर हम ज़ीरो बढ़ा दें तो सेम हो जाएंगे। आप कंपेयर कर सकते हैं, हमें बेसिकली कंपेयर करना है। तो देखिए सबसे पहले होल पार्ट कंपेयर करेंगे तो यहाँ पर वन है, यहाँ पर भी वन है। अब देखिए अगर सेम हो गया तब तो हमें क्या करना पड़ेगा, होल पार्ट की तरफ, सॉरी Decimal पार्ट की तरफ जाना पड़ेगा। तो अब देखिए फिर अब right to sorry left to right जाते हुए हम कंपेयर करते हुए उसको जाएंगे। तो देखिए यहाँ पर ज़ीरो है, यहाँ पर भी ज़ीरो है, यहाँ पर एट है, यहाँ पर भी एट है। अब यहाँ पर हमने बताया ना ज़ीरो है, तो अगर यहाँ पर ज़ीरो है, यहाँ पर थ्री है, तो कौन बड़ा हुआ, ऑब्वियस सी बात है थ्री बड़ा होता है ज़ीरो से। तो यहाँ पर जो सिंबल आ जाएगा वो ग्रेटर देन का, मतलब इस तरफ ये वाला ग्रेटर देन हो जाएगा। I hope आपको समझ में आया होगा। सी पार्ट की बात करें अगर हम तो वन पॉइंट टू फाइव दिया हुआ है, वन पॉइंट टू दिया है, फिर से वैसे ही देखिए वन वन सेम है, टू टू यहाँ पर सेम है। अब यहाँ फाइव है, यहाँ क्या हो सकता है, यहाँ ज़ीरो लिख सकते हैं, हमने अभी बताया ऊपर कि यहाँ पर ज़ीरो हम लिख सकते हैं। तो फाइव और ज़ीरो में कौन बड़ा है, फाइव, तो ये वाला नंबर क्या हो जाएगा, बड़ा। देखिए बहुत आसान होते हैं, बस आपको थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देना होता है। और, और ये क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं, ऐसा नहीं है कि ये पूछे नहीं जाते हैं, इन क्वेश्चंस को एग्जाम्स में पूछा भी जाता है, तो इस वजह से इनको आपको ध्यान रखना है। देखिए डी पार्ट है हमारे पास ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो नाइन नाइन और ज़ीरो पॉइंट वन नाइन। तो देखिए कंपेयर करें अगर हम तो ज़ीरो ज़ीरो है हमारा जो होल पार्ट है वो ज़ीरो है। उसके बाद Decimal पॉइंट के बाद देखिए पहला हमारे पास है ज़ीरो और इसमें है पहला वन। बस हम जैसे ही हमें किसी भी नंबर में एक नंबर बड़ा मिल जाता है, बस हम उसके आगे कंपेयर नहीं करते हैं, उसके आगे कंपेयर करने की ज़रूरत भी नहीं पड़ती है। आप जिस नंबर का भी बड़ा नंबर मिल जाए वही नंबर क्या हो जाता है, बड़ा। अब यहाँ पर ये ज़ीरो है, यहाँ पर ये वन है। अब आप ये मत सोचो यहाँ Decimal के बाद तीन डिजिट है, यहाँ पर दो डिजिट है तो ये बड़ा होगा, नहीं। आपने क्या करना है, सबसे पहले whole part, whole part same हो गया अगर, तो Decimal के जस्ट जो है बगल वाला जो नंबर होगा उसको कंपेयर करेंगे। अगर वो किसी का बड़ा हो गया तो वही नंबर क्या हो जाएगा, बड़ा। That means ये वाला नंबर बड़ा हो जाएगा, zero point one nine, zero point zero nine nine से बड़ा है नंबर। ठीक, ई पार्ट की बात करें अगर हम तो zero point eight zero one two दिया हुआ है और zero point eight zero two दिया हुआ है। तो देखिए अगर हम कंपेयर करें तो ज़ीरो ज़ीरो है, फिर Decimal पॉइंट के बाद एट एट है, ज़ीरो है, फिर यहाँ वन है, यहाँ टू है, तो ऑब्वियस सी बात है कौन सा बड़ा हो जाएगा, टू बड़ा हो जाएगा। फिर यहाँ देखिए यहाँ टू है, उससे मतलब नहीं है हमें, ठीक, हमें ये वाला और ये वाला कंपेयर करना है। तो ये वाले ये वाले कंपेयर में हमने देखा कि टू बड़ा है वन से, तो क्या हो जाएगा नंबर, ये वाला बड़ा हो जाएगा। तो I hope ये वीडियो आपको समझ में आ गई होगी कि किस तरह से दो Decimal नंबर्स का कंपैरिजन करते हैं और कंपैरिजन किस बेस पे होगा कि कौन सा नंबर बड़ा है और कौन सा छोटा है। तो अगर वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकॉन ज़रूर दबाएं जिससे कि आपको ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए। हम आपसे फिर मिलेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए keep learning and keep growing.